Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ecology poem के क्वेश्चन आंसर्स के बारे में। तो यहाँ पर सेवन क्वेश्चन हैं, इनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इसका आंसर। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, when does the speaker come home in a rage and why? कि जो स्पीकर है वो अपने घर पर, रेज का मीन्स होता है गुस्सा, गुस्से में कब आता था और क्यों आता था। The speaker come home on the day after the first day of monsoon season. कि जो स्पीकर है वो अपने घर पर आते थे मानसून सीजन के फर्स्ट डे यानी कि पहले दिन। जैसे ही मानसून शुरू होता था जो स्पीकर है वो अपने घर पर आते थे। He return home in anger, यानी कि जो पोइट है या जो स्पीकर है वो अपने घर पर आते हैं गुस्से में, because his mother was suffering from migraine, क्योंकि उनकी जो मदर होती है वो सफरिंग कर रही होती है माइग्रेन के कारण। जो माइग्रेन है वो एक हेडेक यानी कि बहुत ज़्यादा तेज़ी से सिर दर्द होने लगता है उस प्रॉब्लम में, which is caused by the fragrance of pollen of the flower of the red champak trees. और ये जो माइग्रेन की प्रॉब्लम है ये किस कारण से होती थी, तो ये जो उनके घर के बाहर रेड चैम्पक ट्रीज लगे हुए थे बगीचे में, उनके जो फ्लावर्स की खुशबुओं के कारण होती थी। सेकंड क्वेश्चन है, how does the poet describe the fragrance of the champak flowers? कि जो पोइट है उन्होंने किस तरीके से बताया है कि जो चैम्पक ट्रीज के फ्लावर हैं उनकी खुशबू कैसी है। The fragrance of the champak flower is heavy and suffocating as the yellow pollen spread everywhere. तो जो पोइट है वो बताते हैं कि जो चैम्पक ट्रीज के फ्लावर्स हैं उनकी जो खुशबू है वो बहुत ज़्यादा हैवी है और सफोकेटिंग है। इसके साथ ही जो येलो पोलन, जो यानी कि फ्लावर्स के येलो पोलन हैं वो पूरी यानी कि जो घर है उसके चारों तरफ फैल जाते हैं। Even the door of the speaker house, हालांकि जो स्पीकर के घर के डोर्स हैं can not prevent the strong smell from entering the house, कि वो भी वो जो खुशबू है उसे अपने घर पर यानी कि प्रवेश करने से नहीं रोक पाते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, how are the wall of the black pillar house describe? की जो पोइट है उन्होंने किस तरीके से बताया है कि उनका जो ब्लैक पिलर हाउस है उनकी दीवारें कैसी हैं। According to the poet, poet के अनुसार his house wall had ears and eyes, कि जो पोइट है वो कहते हैं कि हमारे घर की जो दीवारें हैं उनके ईयर्स हैं, आईज हैं, स्केल्स हैं, स्मेल्स हैं, यानी कि वो स्मेल भी कर सकते हैं, bone cracks, nighty visiting voice है जो इन सबको वो क्या है एब्जॉर्ब कर सकते हैं, and were pores like human. इसके साथ ही हमारी जो दीवारें हैं उनमें यानी कि जो हमारे घर की दीवारें हैं उनमें पोर्स भी हैं, रंध्र या छिद्र भी हैं जैसे कि ह्यूमन के होते हैं। आप ये भी लिख सकते हो, अदरवाइज आप ये भी लिख सकते हो the walls of the house are able to absorb almost everything, कि जो पोइट है वो बताते हैं कि उनके घर की जो दीवारें हैं वो सब कुछ क्या है एब्जॉर्ब कर सकती है। The sound, वो सभी आवाज़ें, human voice, harsh sound produce when new shoes worn, कि जैसे हम नए शूज़ पहनते हैं तो उससे जो यानी कि हार्श साउंड आते हैं उन सबको क्या है वो एब्जॉर्ब कर सकती है, यानी कि अगर कोई बाहर शोर वगैरह हो रहा है तो वो हमारे घर पर नहीं आता है। But they can not stop the fog of the pollen dust from the champak trees. लेकिन जो पोइट है वो कहती हैं कि हमारे जो घर की दीवारें हैं वो क्या है कि जो चैम्पक ट्रीज के जो पोलन है, पोलन डस्ट है, उसे हमारे घर पर आने से नहीं रोक पाती हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, तो यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन में लाइनिंग्स दी हुई हैं, इन्हें आपको एक्सप्लेन करना था, तो हम लाइन देख लेते हैं। When the speaker says had done it again, what is it effect, does the expression convey approval और डिसअप्रूवल। की ये जो लाइन लिखी हुई है हैड डन इट अगेन, इसका क्या मीन्स है। The line had done it again indicate that, तो इसमें बताया गया है the tree had done something wrong again, कि ये जो चंपक ट्रीज हैं इनके कारण फिर से कुछ ना कुछ गलत हुआ है, इन्होंने फिर से कुछ रॉन्ग किया है। इट मीन्स, इसका मतलब है कि they had create the problem many time, कि उन्होंने पहले भी बहुत ज़्यादा बार ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट की है बिफोर इन पास्ट, पास्ट में भी ऑल्सो। लेकिन इस लाइंस में ये नहीं बताया गया है कि जो ट्रीज़ हैं उन्होंने क्या प्रॉब्लम क्रिएट की है। बट प्रॉब्लम क्या होती है कि जो रेड चैम्पक ट्रीज़ के फ्लावर्स होते हैं उनकी जो खुशबू होती है उनसे पोइट की जो मदर है उन्हें एलर्जी होती है, जिसके कारण पोइट की जो मदर है उन्हें माइग्रेन की प्रॉब्लम हो जाती है। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन में, इसके साथ ही फोर्थ क्वेश्चन में ये बताया गया था does the expression convey approval और डिसअप्रूवल, कि ये जो बात है वो अप्रूवल यानी कि जो पोइट है वो स्वीकार करता है या फिर डिसअप्रूवल यानी कि अस्वीकार करता है। तो यहाँ पर जो पोइट है उसने क्या है अप्रूवल किया है, स्वीकार किया है कि ये जो ट्रीज है इन्होंने फिर से कुछ ना कुछ गलत किया है। अगला क्वेश्चन है but mother flashing her temper like her mother twisted silver grand children knickers wet as cold pack on her head. तो एक्सप्लेन करना था कंपैरिजन इन दिस लाइन कि इसमें जो पोइट के मदर का यानी कि जो गुस्सा है और जो ग्रैंड चिल्ड्रंस के निकर्स हैं उनके बीच में जो सिमिल है, कंपैरिजन है, उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना था। तो क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। The poet's mother felt pain और हेडेक, कि जो पोइट की मदर होती है उन्हें जो चैम्पक फ्लावर्स की जो फ्रेगरेंस होती है उसके कारण क्या है माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है, उन्हें हेडेक हो रहा होता है। There was sweat on her head, और जिसके कारण क्या है कि उनका जो हेड है उनके जो माथे पर पसीना आ जाता है। Cold sweat just as the garment of grandchildren, और ये जो स्वेट है वो किसके तरह है, जो उनके ग्रैंड चिल्ड्रंस हैं उनके गारमेंट्स की तरह हैं। वह वेट जो कि क्या है गिले हैं, एंड ट्विस्टेड जिसे निचोड़ा हुआ है, यानी कि कोई भी अगर हम, अ, गारमेंट्स वगैरह लेते हैं, कपड़े वगैरह लेते हैं, तो जब वो गिले होते हैं और उसे ट्विस्टेड किया जाता है तो वैसी ही सिचुएशन पोइट की मदर की है, यानी कि उनके जो माथे पर पसीना आया हुआ है। She also felt twisted like knickers, वो भी महसूस करती है अपने आप को निचड़ा हुआ जैसे कि निकर्स। अगला क्वेश्चन है Which stanza do you find the dramatic in the poem, कि इस poem में कौन सा स्टैंजा है जो वो ड्रामेटिक है। तो ये क्वेश्चन मेनली नहीं पूछा जाता है, फिर भी यहाँ पर पूछा गया है कि ड्रामेटिक कौन सा है। तो यहाँ पर जो पोइट ने अपने घर के बारे में बताया है तो वो क्या है, एक ड्रामेटिक लगता है। सेवन्थ क्वेश्चन है, how does the speaker attitude contrast with of the that of the mother, की जो पोइट का एटीट्यूड है एंड जो पोइट की मदर का एटीट्यूड है वो किस तरीके का है, उनके बीच में कंट्रास्ट करना है, तो इसके बारे में है। The poet present the conflict between anthropocentric view and biocentric view, कि इस Poem में जो पोइट है वो दो व्यूज़ के बारे में बताते हैं, उनके बीच में मतभेद के बारे में बताते हैं। The narrator uphold anthropocentric view while the mother hold uphold biocentric view, कि जो नरेटर है वो तो क्या है एंथ्रोपोसेंट्रिक व्यूज अपनाते हैं, लेकिन जो मदर है वो बायोसेंट्रिक व्यूज को अपनाती है। यानी कि इसका क्या मीन्स है, here the narrator plan to cut the champak tree which give migraine for his mother, कि जो नरेटर है वो क्या सोचते हैं कि मैं इन चंपक ट्रीज को काट दूंगा क्योंकि इन चंपक ट्रीज के जो फ्लावर की फ्रेगरेंस है वो मेरी मदर को माइग्रेन देती है। Through the champak tree create problem for the mother, हालांकि जो चंपक ट्रीज हैं वो क्रिएट करते हैं प्रॉब्लम्स पोइट की मदर के लिए, बट जो पोइट की मदर है she did not allow him to cut the tree, लेकिन वो उन्हें यानी कि जो पोइट है उन्हें पेड़ काटने के लिए अलाउ नहीं करती हैं। तो अगर आपको आंसर लिखना है तो आप जो स्टार्टिंग की, अ, थ्री लाइन से अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, अदरवाइज अगर आप नीचे से here the narrator से भी शुरू करोगे तो चल जाएगा। इसके बाद अगर आप क्वेश्चन को, क्वेश्चन का जो आंसर है उसे और ज़्यादा बड़ा करना चाहते हो तो आप इसमें ये भी लिख सकते हो, she says that, कि वो कहती है the tree is as old as her, कि ये जो पेड़ है वो उतना ही पुराना है जितनी कि वो खुद, एंड हैड बीन फर्टिलाइज, और वो किस तरीके से फर्टिलाइज किया गया था, by the dropping of a passing bird by chance which is considered to be a very good omen. कि यहाँ पर जो पोइट की मदर है वो एक पॉजिटिव साइड दिखाती है, वो कहती है कि ये जो ट्री है वो किस तरीके से फर्टिलाइजर किया गया है कि एक जो, अ, बर्ड था वो यहाँ से पास हो रहा था और उसी के मुंह से क्या है एक यानी कि ये जो पेड़ का बीज है वो नीचे गिर गया था और इसी बीज से क्या है ये पेड़ निकल आया है। तो ये एक अच्छा ओमन यानी कि एक शगुन माना जाता है, इसीलिए जो पोइट की मदर है वो पोइट को पेड़ काटने से रोकती है। सो होपफुली आपको ये जो क्वेश्चन आंसर है वो समझ में आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.